अजमेर रेल्वे केरिज कार खाने में नॉर्थ वेस्टर्न रेल्वे एंपलोई यूनियन के बेनरतली करमचारियों ने विरोध प्रदेशन किया करमचारियों का आरोफ है कि स्थानी प्रशाशन और केंद्र सरकार उनकी विभिन मांगों को अंसुना कर रही है और पिछले चार सालों से वे अपनी लंबित मांगों को पूरा करने की मांग कर रहे है रेलवे करमचारी नेता मेहंदर सिंगोधारा ने बताया कि करमचारियों को मिलने वाले सेफटी संसाधन पिछले चार सालों से नहीं दिये जा रहे हैं जिसे लेकर कई बार प्रशाशन को अफगत कराया गया इसके साथ ही केंदर की करमचारी विरोधी नीती और विबिन भत्तों में कटोती को लेकर भी प्रशाशन किया गया जब तक उनकी मांगों को पूरा नहीं किया जाएगा इसी तरह से अंदोलन चारी रहेगा की हड़ दर्मिता इसकदर बढ़ चुकी है कि हमारे जो भी स्थानिय मुद्दे हैं चाए वो करमचारी वो वर्दी का बात हो चाए करमचारी वो सेफटी जूतों की बात हो सब में यहां का स्थानिय परशाशन हाथ पे हाथ धरा बैठा रहने का काम कर रहा है साथियों स्थानिय परशाशन की हड़ दर्मिता का ये आलम है कि करमचारी वो से संबंदित जो भी मांगे union उठाती है उसमें कोई सकरातमक रवहया अिस्तानिय परशाशन नहीं उठा रहा है आज हमारे चार-चार साल हो गए है हमारे साथियों को safety जूते मिले हुए और वर्धी मिले हुए बिना सेफ्टी उपकर्न और बिना सेफ्टी जूते और वर्दी के करमचारियों को किस तरह काम करने में सहूलियत होती है इसके साथ ही केंदर सरकार की मजदूर विरोधी नीतियों के विरोध में भी यह परदर्शन किया जा रहा है केंदर सरकार जो हमारे मेंगाई बत्ते को फ्रीज कर चुकी है और मल्टी स्कीलिंग के नाम पर दूसरे बहुत से जो हमारे पदों को स्रेंटरिंग करने का काम कर रही है उसके विरोध में भी आज हम ये परदर्शन कर रहे हैं